दोस्तों, एक बार पुनः स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube channel Baal study में। तो आज की इस वीडियो हम देखने वाले हैं कक्षा नौवीं का राजनीति शास्त्र का हम लोग Chapter 3 देखने वाले हैं, जिसका नाम देखिए है संविधान की रचना एवं मूल्य। ये Chapter 3 है राजनीति शास्त्र का क्लास नौवीं है, ठीक ना। इसका हम लोग अति लघुत्तरीय और लघुत्तरीय प्रश्न एक ही वीडियो में दोनों का जो है प्रश्न का उत्तर हम लोग देखने वाले हैं, ठीक ना। तो चलिए जल्दी से हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को subscribe नहीं किए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिएगा, ताकि इसी तरह का जब हम वीडियो डालें तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचे और आप उससे लाभ उठा सके, ठीक ना। और ये वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक भी जरूर कर दीजिएगा, ठीक ना। चलिए हम लोग देखिए पहला नंबर क्वेश्चन है कि दक्षिण अफ्रीका का संविधान बनने में कितना समय लगा, ठीक ना। दक्षिण अफ्रीका का संविधान बनने में कितना समय लगा, तो दो वर्ष लगा था। अगर यही भारत का पूछता तो कितना होता, दो वर्ष ग्यारह महीना अट्ठारह दिन, दो वर्ष ग्यारह महीना अट्ठारह दिन लगा था, ठीक ना। दो वर्ष ग्यारह महीना अठारह दिन ये भारत का लगा था संविधान बनने में समय। बाकी जो यहाँ पे पूछ रहा दक्षिण अफ्रीका का, तो दक्षिण अफ्रीका का संविधान बनने में दो वर्ष लगा था, ठीक ना। चलिए अब हम लोग देखते हैं तीसरा नंबर क्वेश्चन। तीसरा नंबर क्वेश्चन है कि भारत का संविधान बनने में कितना समय लगा था, तो देखिए आ गया ना कि दो वर्ष ग्यारह महीना अट्ठारह दिन। भारत का संविधान बनने में कितना समय लगेगा लगा था, तो दो वर्ष ग्यारह महीना अठारह दिन। आप लोग भारत वाला तो कम से कम याद रखिएगा, क्योंकि अपने देश का संविधान का बात है तो ये तो याद रखना बनता है। तीसरा नंबर क्वेश्चन है कि साइमन कमीशन भारत कब आया था। ये जो साइमन कमीशन है भारत कब आया था, तो उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में आया था। कब आया था, उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में। ये सभी वीवीआई क्वेश्चन बोर्ड में भी ये सभी पूछा जाता है, इसलिए इसको याद रखिएगा। जो मैट्रिक आप एग्जाम दीजिएगा ना उसमें भी ये पूछा जाता है, इसलिए इसको याद रखने का कोशिश कीजिएगा। देखिए चौथा नंबर क्वेश्चन है कि गांधी इरविन समझौता कब हुआ। गांधी इरविन समझौता कब हुआ था, तो ये हुआ था देखिए पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था, पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में गांधी इरविन समझौता हुआ था, ठीक ना। चलिए अब हम लोग देखते हैं पांचवा नंबर क्वेश्चन। पांचवा नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है कि किस वर्ष प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष शब्द जुड़ा, ठीक है ना। किस वर्ष जो है प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष, धर्मनिरपेक्ष मतलब तो समझ ही रहे हैं आप लोग, धर्मनिरपेक्ष शब्द जुड़ा गया। तो कब जुड़ा गया था, तो उन्नीस सौ छिहत्तर में, उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़ा गया था, ठीक है। चलिए अब देखिए छठा नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुसार समप्रभुता, समप्रभुता कहाँ निहित है, ठीक ना। भारतीय संविधान के अनुसार समप्रभुता कहाँ निहित है, तो ये हो जाएगा भारत की जनता में। भारत की जनता में जितने भी भारत की जनता है, लोग हैं, जैसे आप, हम, ये सभी जितने भी लोग हैं, भारतीय संविधान के अनुसार जो है समप्रभुता है उनके अंदर, ठीक है ना, भारत की जनता के अंदर। अब चलिए देखते हैं हम लोग सातवां नंबर क्वेश्चन। सातवां नंबर क्वेश्चन क्या है कि भारतीय संविधान कितने भागों में विभक्त है, तो भारतीय संविधान जो है बाईस भागों में विभक्त है। कितने विभक्त, कितने भागों में विभक्त है, बाईस भागों में विभक्त है। आप लोग इसको याद रखिएगा, बाईस भागों में विभक्त है। जो भारतीय संविधान है कितने भागों में विभक्त है, तो बाईस भागों में।
आठवां नंबर क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान में अनुसूचियों की संख्या कितने हो गई है? भारतीय संविधान में जो है अनुसूचियों की संख्या कितनी हो गई है? तो बारह अनुसूची है। कितनी अनुसूची है? बारह अनुसूची है। भारतीय संविधान में कितनी अनुसूची है? बारह अनुसूची है। अब देखते हैं नौवां नंबर क्वेश्चन और अति लघु उत्तरीय का लास्ट नंबर क्वेश्चन है ये। बोला जा रहा है क्या कि भारतीय संविधान के उद्देश्यों में धर्मनिरपेक्षता पर एक उद्देश्य क्यों शामिल किया गया? इसका उत्तर देखिए हो जाएगा कि नागरिकों को अपना अपना धर्म मानने का अधिकार है है ना। जितना भी नागरिक है अपना अपना धर्म मान सकते हैं। अगर कोई हिंदू है तो मुस्लिम भी मान सकता है, सिख भी मान सकता है, ईसाई मान सकता है, कोई भी धर्म वो अपना सकता है। इसमें जो है कि कोई भी मतलब हमको आगे बोल नहीं सकता कि तुम हिंदू है तो सिख क्यों मान रहा है, अपने आप को बौद्ध धर्म क्यों मान रहा है। इस तरह से कोई हमको टाल नहीं सकता, मतलब कोई मना नहीं कर सकता, ठीक ना। हम जो भी धर्म अपना सकते हैं, मेरा मन। प्रत्येक नागरिक अपने अपने धर्म का प्रचार कर सकता है और जो प्रत्येक जो नागरिक होता है अपने अपने धर्म का प्रचार कर सकता है। जैसे देखिए अभी योगी आदित्यनाथ ये हिंदू है तो हिंदू का प्रचार करते हैं, हिंदू राष्ट्र का प्रचार करते हैं और वो बोलते भी है कि जो भारत है इसको हिंदू राष्ट्र हम बना के रहेंगे, ठीक ना। तो क्या जो मतलब अपना जो मतलब क्या है धर्म है जिसका, वो अपना धर्म का प्रचार करता है, इसमें कोई मतलब बुराई नहीं है। बुराई तो ऐसे है बट संविधान में इसको कोई गलत नहीं माना गया, और जब संविधान में ही गलत नहीं माना गया है तो फिर कोई भी बोल सकता है। तो देखते हैं ना आप लोग योगी आदित्यनाथ को देखते रहते होंगे, जैसे मोदी जी भी है, ठीक ना, एक रामायण मतलब कि राम मंदिर बनाए हैं तो कोई दिक्कत नहीं हुआ। मुस्लिम लोग भी नहीं कुछ बोल रहा है, मतलब बोला तो बहुत, लेकिन कोई उस पर मतलब समझिए तो कानून वगैरह मोदी सब पे नहीं हुआ, ठीक ना। तो अपना अपना धर्म का प्रचार कर सकता है, अपना धर्म मान सकता है, कोई भी धर्म मान सकता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अब अगला नंबर क्वेश्चन, सॉरी लघु उत्तरीय का देखते हैं, पहला नंबर क्वेश्चन, ठीक ना। संविधान की प्रस्तावना से आप क्या समझते हैं? तो देखिए इसका उत्तर हो जाएगा कि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत ने सर्वप्रथम अपने संविधान का निर्माण किया। जब भारत स्वतंत्र हुआ था 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, तो उस दिन के बाद से जो संविधान है वो लिखने में मतलब चालू हो गया, लिखना बनाना यानी कि संविधान बनाना स्टार्ट हो गया। कितना लगा था? तो दो वर्ष ग्यारह महीना अट्ठारह दिन समय लगा था संविधान बनने में। यह संविधान प्रस्तावना से ही प्रारंभ होता है, ठीक ना। प्रस्तावना किसी देश के संविधान की कुंजी होती है। वास्तव में प्रस्तावना संविधान का अंग तो नहीं होती, परंतु इसमें संविधान के स्रोतों, लक्ष्यों, उद्देश्यों, आदर्शों और सरका-, सरकार के बुनियादी राजनीतिक ढांचों का संक्षिप्त विवरण होता है, ठीक ना। ये हो जाएगा पहला का उत्तर। चलिए अब हम लोग देखते हैं दूसरा नंबर क्वेश्चन। दूसरा नंबर क्वेश्चन क्या है कि भारतीय संविधान की रचना के किन्हीं चार चरणों का उल्लेख करें। तो चार चरणों का हमको उल्लेख करना है। चलिए देखते हैं उत्तर में देखिए हो जाएगा पहला संविधान सभा के सदस्य, संविधान सभा के सदस्य, ठीक ना। इसका देखिए उत्तर हो जाएगा संविधान सभा एक निर्वाचित संस्था थी, ठीक ना। संविधान सभा जो है एक निर्वाचित संस्था थी। इसके सदस्यों का निर्वाचन प्रांतीय प्रांतीय विधान विधानमंडलों द्वारा हुआ था, ठीक ना। दूसरा देखिए हो जाएगा प्रारूप समिति का गठन 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान द्वारा एक प्रारूप समिति का गठन किया गया। भारत जब आज़ाद हो गया था उसके बाद चौदह दिन बाद जो है, ठीक है ना, चौदह दिन बाद जो है संविधान द्वारा क्या किया गया कि एक प्रारूप समिति का गठन किया गया था। अब अगला देखिए है कि संविधान के प्रारूप की स्वीकृति, मतलब संविधान के प्रारूप की स्वीकृति कब किया गया था, जो देखिए संविधान के प्रारूप पर संविधान सभा में 144 दिनों तक विचार होता रहा, यानी 144 दिन तक क्या होते रहा, विचार होते रहा कि संविधान को मानना चाहिए या न मानना चाहिए, मतलब इस तरह से विचार संविधान के पर होने लगा। उसमें दो दो हज़ार चार सौ तिहत्तर संशोधन पेश किए गए। दो हज़ार चार सौ तिहत्तर संशोधन क्या किए गए, पेश किए गए। चलिए देखिए इसका देखिए चौथा देखिए कि संविधान का उद्घाटन, भारत के नए संविधान का उद्घाटन 26 जनवरी 1950 को हुआ। हम लोग जानते हैं ना गणतंत्र दिवस हम लोग उस दिन मनाते हैं। गणतंत्र दिवस हम लोग क्यों मनाते हैं आप लोग जानते ही हैं कि, कि उस दिन जो है हमारा जो है संविधान जो है लागू हुआ था। वही लागू करना मतलब उद्घाटन, लागू करना मतलब उद्घाटन। तो 26 जनवरी उन्नीस सौ पचास को हमारा संविधान का उद्घाटन हुआ था, इसलिए मनाते हैं। चलिए अब हम लोग तीसरा नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तीसरा नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है कि लोकतांत्रिक गणराज्य का क्या अर्थ है, ठीक ना। इसका उत्तर हो जाएगा लोकतंत्र में जनता या जनता के निर्वाचित प्रतिनिधि ही देश के शासन का संचालन करते हैं, है ना। देश के शासन का संचालन करते हैं लोकतंत्र में जनता करते हैं या तो जनता के निर्वाचित करते हैं, ठीक ना। यानी जनता जिसको चुनता है वो करता है शासन जनता पे, ठीक ना, मतलब देश पे। गणतंत्र दो शब्दों के मेल से बना, पहला गण और दूसरा तंत्र, ठीक ना। गण का तात्पर्य जनता या लोग से है, गण गण मतलब समझिए रहे हैं जनता या लोग, और तंत्र का तात्पर्य शासन से है, तंत्र का तात्पर्य शासन से, यानी कि जनता लोग शासन करता है। अतः गणतंत्र का अर्थ सीधे तौर पर जनता का शासन, जनता का हो गया शासन, यानी कि जो मतलब हम लोग सरकार बनाते हैं, जैसे मोदी जी को सरकार बनाए हैं, ठीक ना, नीतीश कुमार को सरकार बनाए, तो क्या वो देश पे मतलब क्या शासन कर रहे हैं? नहीं, वो हम पे शासन नहीं कर रहे, हम उन पे शासन कर रहे हैं, ठीक ना। मोदी जो बने हुए हैं अभी प्रधानमंत्री, वो हम लोग पे शासन नहीं कर रहे, बल्कि हम लोग शासन उस पर कर रहे हैं। कैसे? देखिए हम लोग आदेश देते हैं उसको कि हाँ यहाँ पे ये चीज़ होना चाहिए, ये चीज़ होना चाहिए, यहाँ पे ये पुल बनना चाहिए, यहाँ पे जाने का रास्ता नहीं, यहाँ पे ये पुल बनना चाहिए, ये गांव में बहुत ही मतलब विकास कम हुआ तो यहाँ पे रोड बनना चाहिए, ये नाली बनना चाहिए, घर बनना चाहिए, यहाँ पे बहुत ही मतलब गरीब गरीब लोग हैं, दलित परिवार के लोग हैं, तो उसके लिए मतलब आ, क्या बोलते हैं उसको घर मिलना चाहिए, ठीक ना। इस तरह से हम लोग आदेश देते हैं तो वो क्या करता है, काम करता है, ठीक ना। यानी कि हम लोग उस पर शासन करते हैं, वो हम लोग पे शासन नहीं करता। हम लोग चाहेंगे तो उसको हटा भी सकते हैं, तो अगर वो हम पे शासन करता तो फिर हम लोग चाहते तो उसको नहीं ना हटा पाते, लेकिन उल्टा होता है ना, हम लोग उस पर शासन करते हैं।
भले ही मतलब आपको देखने के लिए मिलता होगा कि नहीं वो लोग जो हम पे शासन करता है, लोगों से भी सुनते होंगे आप यही कि मोदी ऐसे कर रहा है वैसे कर रहा है। अरे हम लोग चाहेंगे अगर सब एकजुट मिल के अगर चाहेंगे तो जो चाहेंगे वो होगा, लेकिन हम लोग में ही एकता नहीं है। हम लोग किसी को, किसी कोई मोदी को मान रहा है तो कोई उधर नीतीश कुमार को मान रहा है, तो सब अलग अलग को मानता है तो कैसे क्या होगा। चलिए देखिए चौथा नंबर क्वेश्चन देखिए कि संविधान की संविधान की क्यों आवश्यक है, मतलब संविधान जो है यहाँ पे की नहीं कीजिएगा, ठीक ना, की नहीं, संविधान क्यों आवश्यक है, ठीक ना। इसका देखिए उत्तर देखिए हमको बताना है, या तो संविधान के कार्यों को संक्षेप में उल्लेख करें। संविधान क्यों आवश्यक है जो हम लोग देखते हैं, देखिए इसका उत्तर हो जाएगा संविधान चाहे किसी भी देश के हो, वे उस देश की शासन व्यवस्था की रूपरेखा, नियम फायदे, नियम कायदे कानूनों की व्याख्या करते हैं, ठीक ना। संविधान में लिखा हुआ क्या रहता है, कानून है, ठीक ना, कि किसको क्या सज़ा मिलना चाहिए। अगर कोई भारत देश का राज्य है वो अगर अलग राज्य बनना चाहेगा तो वो बन सकता है कि नहीं, बस यही सभी जो है संविधान में लिखा हुआ रहता है और कुछ नहीं है, ठीक ना। जैसे मान चलिए अगर कोई एक्सीडेंट कर गया, मान चलिए कोई एक्सीडेंट किया, किसी आदमी को मार दिया जान, ठोक दिया, तो गाड़ी से चाप के मार दिया जान, तो उसको क्या सज़ा मिलना चाहिए, सब मतलब उसमें ये सभी जो है लिखा हुआ रहता है, ठीक ना। तो वही बोला जा रहा है कि रूपरेखा यानी कि शासन व्यवस्था की रूपरेखा, नियम तथा कायदे कानूनों की व्याख्या करते हैं। संविधान के अनेक कार्य हैं, हमें संविधान की जरूरत निम्न कारणों से पड़ती है। देखिए किस किस कारण से पड़ता है। पहला देखिए, संविधान विभिन्न जाति, धर्म, समुदाय, वंश, लिंग, क्षेत्र के लोगों के बीच जरूरी भरोसा और सहयोग की बहाली करता है, ठीक ना। अब देखिए क्या है कि दूसरा, संविधान सरकार के कार्यों एवं अधिकारों की लक्ष्मण रेखा निर्धारित करती है, ठीक ना। यानी सरकार के कार्यों का लक्ष्मण रेखा कहने का मतलब कि सरकार को जो मन रहेगा वो वो नहीं कर सकता, संविधान के अनुसार ही कर सकता है। अब देखिए संविधान में ये नहीं लिखा हुआ है कि जो मोदी जी है वो अगर कोई किसी को वोट नहीं दे, कोई जैसे मान के चलिए, जैसे है कि मान के चलिए हम मोदी को वोट नहीं दिए, ठीक ना, हम मोदी को वोट नहीं दिए तो वो क्या करेगा, हमको उठा लेगा? <laughs> नहीं, ऐसा नहीं है, ठीक ना, वो कुछ नहीं हमको कर सकता, क्योंकि ऐसा संविधान में लिखा हुआ है कि कोई भी जो है मतलब किसी भी पर्सनली जो है ऐसा नहीं कर सकता। तीसरा है, यह नागरिकों के अधिकारों की सीमा रेखा भी निर्धारित करती है, और नागरिकों की सीमा रेखा भी निर्धारित करती है कि कहाँ तक हम लोग को जो है कार्य करना चाहिए या तो कार्य नहीं करना चाहिए। अब जैसे हद से पार, जैसे मान के चलिए अब हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग का कार्य है मतलब अच्छा कार्य करना, अब हम लोग दारू बेच रहे हैं, तो बताइए ये तो हमारा सीमा रेखा से पार हो गया। अब ये कार्य करेंगे तो क्या होगा, कानून में लिखा हुआ कि ये कार्य जो करेगा उसको जेल में डाल दीजिए, तो जेल में डाला जाएगा। आप लोग जानते भी है कि लोग पकड़ा भी जाता है। फिर देखिए कि यह सरकार गठन के तरीके को भी तय करता है, और सरकार के गठन को भी तरीके को भी तय करता है कि कौन सा सरकार बनना चाहिए, कौन सा सरकार नहीं बनना चाहिए।
पढ़ा हुआ लिखा सरकार बनना चाहिए कि अनपढ़ सरकार बनना चाहिए, ये सभी इसमें लिखा हुआ है, सब बताया गया। पांचवा देखिए, संविधान यह भी तय करता है कि कौन सा फैसला किस स्तर से होगा, ठीक ना, कौन सा फैसला जो है किस स्तर से होगा। जैसे बीपीएससी का ये सभी तैयारी होता है, ठीक ना, बीपीएससी का तैयारी हो गया जिसमें दारोगा बनता है, एसडीएम बनता है, फिर हो गया इधर आ, क्या उसको बोलते हैं, वकील बनता है, जज बनता है। तो ये सभी बताता संविधान में ही कि कौन सा फैसला, अगर कौन सा मतलब फैसला किस स्तर पे हमको लिया जाए। फैसला लेना इसमें सिखाया जाता है कि कौन सा मतलब कारण है तो उसका फैसला हम क्या लिख सकते हैं, ठीक ना। चलिए अब हम लोग पाँचवा नंबर क्वेश्चन देखते हैं। पाँचवा नंबर क्वेश्चन क्या है कि भारतीय संविधान के मूल्यों का वर्णन करें। इसका उत्तर देखिए हो जाएगा कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना के अध्ययन से ही संविधान के मूल उद्देश्यों एवं उसके बुनियादी मूल्यों की स्पष्ट झलक सहज ही मिल जाती है, ठीक ना। संविधान सभा में संविधान के उद्देश्यों पर प्रकाश डालते हुए 13 दिसंबर 1946 को पंडित नेहरू ने भारतीय संविधान के उद्देश्यों एवं मूल्यों पर प्रकाश डालते हुए कहा था कि भारत एक स्वतंत्र, संप्रभुता संपन्न लोकतांत्रिक गणराज्य होगा तथा इसके सभी नागरिकों को समानता, स्वतंत्रता, विश्व विश्वास, धर्म, उपासना, व्यवस्था, आर्थिक, राजनीतिक, सामाजिक न्याय, अवसर की समानता तथा विचार अभिव्यक्ति की गारंटी मिलेगी। यानी कि सभी को ये सभी जो है ना समान, मतलब समान क्या प्राप्त होगा, ठीक ना। जैसे आर्थिक है तो आर्थिक में भी कोई आगे पीछे नहीं रहेगा। आर्थिक मतलब जानते हैं ना, रुपया पैसा। जैसे जो बड़े जो कास्ट के होते हैं, जैसे राजपूत वगैरह होते हैं, तो वो लोग देखिए अमीर हैं, और हम लोग जो एस सी एस टी जो होते हैं वो सभी क्या होते हैं, गरीब लोग होते हैं। तो इसको क्या सरकार बढ़ाने के लिए आगे देखिए कार्यरत करता है। सरकार चाहता है कि नहीं ये लोग भी आगे बढ़े, ये लोग भी अमीर बने। कैसे? देखिए जैसे जॉब निकालता है सरकार, जो है वैकेंसी निकाला, तो आप जानते हैं कि अगर राजपूत लोग या बाभन लोग अगर साठ परसेंट भी, जैसे अगर आप लोग कोई वीडियो देख रहे हैं तो गुस्साइएगा नहीं, बात बता रहे हैं, अगर कोई मान के चलिए साठ नंबर लेके चला है राजपूत और बाभन लोग, मतलब बड़े जो कास्ट के हैं, ब्राह्मण वगैरह जो भी हैं, अगर वो साठ नंबर लेके चला है और अगर एस सी एस टी का अगर चालीस नंबर भी लेके चला है ना, तो एस सी एस टी का हो जाएगा, ये इसका नहीं होगा। ये साठ नंबर लाया हुआ फिर भी इसका नहीं होगा, एस सी एस टी चालीस नंबर लाया हुआ इसका हो जाएगा, क्योंकि ये गरीब है, ठीक ना, ये गरीब है, इसको पहले उठाता है, इसको आरक्षण दिया है सरकार, ठीक ना। तो ये सभी मतलब सरकार ने इसमें दिया होगा, संविधान में लिखा हुआ है। चलिए अब हम लोग छठा नंबर क्वेश्चन देखते हैं। छठा नंबर क्वेश्चन क्या है कि दक्षिण अफ्रीका के संविधान की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या है, ठीक ना। तो इसका उत्तर हो जाएगा कि नागरिकों को व्यापक अधिकार प्राप्त हुए हैं, समस्या के समाधान में सबों की भागीदारी सुनिश्चित की गई है। तो ऐसे तो भारत में भी है, अपने भारत में भी है कि सबको जो है नागरिक को समान अधिकार दिया गया है, और अगर कोई गलती होता है तो उसमें सभी जो है भागीदारी बनते हैं, ठीक ना। तो ये था छठा नंबर क्वेश्चन। अब हो गया इसका क्वेश्चन आंसर समाप्त। तो यानी हम लोग तीसरा चैप्टर का क्या कर लिए, अति लघुत्तरीय और लघुत्तरीय दोनों देख चुके हैं। अब इसका दीर्घ उत्तरीय, तो दीर्घ उत्तरीय में तीन क्वेश्चन है, इसका भी जो है हम वीडियो अगला दिन डाल देंगे। तो ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट में करके ज़रूर बताइएगा।
और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ठीक ना, और दोस्तों के पास शेयर करना ना भूलिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।